Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
आज के हमारे इस वीडियो का topic why cuts splits on the electrical plug मतलब कि हमारा जो इलेक्ट्रिकल प्लग होता है, इसके ऊपर ये इस प्रकार के कट क्यों बने होते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम इस सवाल के प्रॉपर आंसर के ऊपर बात करेंगे और साथ ही साथ कई लोग इस सवाल का जवाब बताते समय कुछ गलतियाँ भी करते हैं, उसको भी हम देख लेंगे। तो बिना ज़्यादा देरी करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, वीडियो के स्टार्टिंग में ही सबसे पहली चीज़ हमें यह पता होनी चाहिए कि आखिर ये जो कट होते हैं, ये कट हमारे इलेक्ट्रिकल के सभी पिन, सभी प्लग के अंदर होते हैं क्या? तो दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, यह सभी प्लग के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो अब अगला सवाल आता है, फिर आखिर ये कट कौन से प्लग पे बने होंगे? तो दोस्तों, यह कट सिर्फ़ उन्हीं प्लग पे आपको देखने को मिलेगा जिस प्लग की पिन हमारे ब्रास मटेरियल की बनी होती है। ये ब्रास क्या होता है? तो हम जिसको पीतल बोलते हैं उस पीतल को ही इंग्लिश में ब्रास बोला जाता है। तो आगे से आपको ध्यान रखना है, यह जो कट होता है यह कट सिर्फ़ पीतल के ही प्लग के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। बाकी अगर किसी और मटेरियल जैसे कि अगर एल्यूमिनियम की हमारी ये पिन होगी तो इस पिन पर आपको ये कट देखने को नहीं मिलेगा। अब दोस्तों, अगला सवाल ये आता है कि कई बार हमें देखने को मिलता है कि हमारे जो प्लग है उसके अंदर अगर ये व्हाइट कलर की पिन है उसके अंदर भी हमारे कट होता है। तो अब आखिर इसके पीछे का रीजन क्या है? जैसा कि मैंने आपको बताया सिर्फ़ ये ब्रास के उसमें ही होगा, जो कि ब्रास होता है हमारा पीले कलर का, तो ये सिर्फ़ पीले कलर के इसमें होना चाहिए। अब व्हाइट कलर की पिन में ऐसा कट क्यों देखने को मिल रहा है? तो इसके पीछे का रीजन ये कि हमारा जो ब्रास मटेरियल की पिन होती है उस पर हमारे जंग लगने के, मतलब कि कॉमन रश लगने के काफी ज्यादा चांस होते हैं। तो अब इस जंग से ही बचने के लिए हमारे इस मटेरियल के ऊपर निकेल केमिकल की कोटिंग कर दी जाती है। कोटिंग का मतलब इसके ऊपर पेंट कर दिया जाता है। अब यह जो निकेल की कोटिंग होती है ये सबसे पहली चीज तो इसे जंग से बचाता है। इसके अलावा यह हमारी पिन को एक अच्छी स्ट्रेंथ भी देता है ताकि ये लंबे समय तक खराब ना हो। तो दोस्तों, अभी तक हमने सिर्फ यही जाना है कि आखिर जो कट होते हैं ये कट इलेक्ट्रिकल के किस प्लग पे बने होते हैं। अब हमारा अगला और सबसे मुख्य सवाल आता है कि आखिरकार इन कट को लगाया ही क्यों जाता है हमारे इलेक्ट्रिकल प्लग के अंदर। तो दोस्तों, इन कट को करने का पर्पस काफी ज्यादा सिंपल सा है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह जो कट है ये सिर्फ आपको ब्रास मटेरियल मतलब कि पीतल की मटेरियल से बनी हुई पिन में ही देखने को मिलेगा। अब आखिरकार सिर्फ पीतल में ही क्यों? तो दोस्तों, यह जो हमारा ब्रास मटेरियल होता है ये एक अच्छा कंडक्टर तो है, इसमें से अच्छे से करंट पास तो होता है, लेकिन इसके कुछ नुकसान भी है। क्या नुकसान है? तो अगर यह मटेरियल हमारा ज्यादा हीट होता है, मतलब कि यह ज्यादा गर्म होता है, तो इसके कारण इसकी जो साइज है, इसका जो वॉल्यूम है वो हमारा बढ़ जाता है। तो इस बातों का मतलब सिंपल है, जो ब्रास का मटेरियल है अगर मैं इस पे से ज्यादा करंट को निकालूंगा, ज्यादा एम्पियर को गुजारूंगा तो यह हमारा हीट होगा। अब हीट होने के कारण क्या होता है, ब्रास मेटल का एक नेचर होता है कि यह हमारा फैलने लग जाता है, मतलब कि बड़ा हो जाएगा, चौड़ा हो जाएगा। तो ये सारी चीजें ब्रास मेटल में भी देखने को मिलती है। तो दोस्तों, अब अगर यह प्लग हम किसी सॉकेट के अंदर डाल देते हैं और उसके बाद में हम इसमें ज्यादा करंट लोड जोड़ देंगे तो इसके कारण क्या होगा, हमारे सॉकेट की जो पीतल की पिन है वो हमारी हीट होने के कारण एक्सपांड होगी, ये और ज्यादा अपनी जगह पे फैलने लग जाएगी। और अगर ये जरूरत से ज्यादा फैल गई तो उसके कारण हमारा ये सॉकेट अंदर ही जाम हो जाएगा, अंदर ही चिपक जाएगा। तो उसी समस्या को कंट्रोल करने के लिए हमारी इस पीतल से बनी हुई पिन के अंदर हमेशा कट लगाए जाते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको आज का ये वीडियो कहीं ना कहीं हेल्पफुल साबित हुआ होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल वीडियो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो से आप देखना पसंद करते हैं, आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।